नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। इस बार जून का जो महीना है, वह बहुत ही ज़्यादा उथल पुथल होने वाला है। जून के महीने में कई राशियों में बहुत फ़ायदा भी होगा और कुछ लोगों को अशुभ समाचार भी सुनने को मिल सकते हैं। तो वो कौन कौन से राशियाँ हैं जिनको शुभ समाचार मिलेंगे और किन को अशुभ समाचार मिल सकते हैं या किन राशियों को फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, इन सब के बारे में आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि जो इस बार ग्रह नक्षत्रों का परिवर्तन हो रहा है उससे इन बारह राशियों पर क्या असर होगा, आदि आदि ऐसी ही बातों के बारे में आज मैं इस वीडियो में बताऊँगा। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पर आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कर दीजिए। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन कौन सी राशियां हैं जो कि इस महीने में उनको फायदा होने वाला है और किन को नुकसान होने की संभावना है। जून का यह जो महीना है इस बार बहुत ही बड़े ग्रहों का परिवर्तन होना निश्चित है। जून के महीने में ग्रह नक्षत्रों का बहुत ही ज्यादा उथल-पुथल होने वाला है और jyotish में बताया गया है कि ग्रह नक्षत्रों का जो परिवर्तन होता है उसका सीधा असर मनुष्य के जीवन पर पड़ता है और इसका असर देखा जाता है और ये जो असर होता है यह बारह राशियों पर पड़ता है। तो चलिए जानते हैं कि जून के महीने में किन राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। प्रथम राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा महीना रहेगा। इनका मन बहुत ही प्रसन्नचित्त रहेगा, परंतु यदि कोई कार्य करना चाहेंगे तो उसमें उनको आत्मविश्वास में कमी नजर आएगी, अतः पूर्ण विश्वास के साथ कार्य को करें। मेष राशि वालों के लिए 15 जून तक बहुत ही सावधान रहना है। जब भी, भी किसी से बातचीत या करें तो उसमें वाद विवाद होने की संभावना है, अतः इस बात का विशेष ध्यान रखें। 16 जून के बाद यदि मेष राशि वाले चाहें तो अपने कारोबार में सावधानी बरतना जरूरी है, नहीं तो उनके व्यवसाय में कठिनाई आ सकती है। इस महीने आपको भागदौड़ भी बहुत ज्यादा रहेगी। यदि आप कोई व्यापारी वर्ग से हैं तो आपको अपने किसी मित्र के सहयोग जरूर लेना चाहिए, तभी ही आप अपने कारोबार को बढ़ा सकेंगे। यदि आपका कारोबार विदेश में है तो फिर आप ये सोच लीजिए कि आपके कारोबार में दिनों दिन वृद्धि होने की पूर्ण संभावना है। यदि मेष राशि वाले इस महीने विदेश यात्रा पर जाने की सोच रहे हैं तो उसका भी संयोग बना हुआ है। मेष राशि वालों के लिए जो कि व्यवसाय वर्ग से जुड़े हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि उनके कारोबार में लाभ के पूर्ण अवसर नजर आ रहे हैं। जो विद्यार्थी वर्ग से जुड़े हुए हैं वो यदि अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो उनको सफलता मिलना दूर नहीं है। मेष राशि वालों का इस महीने पारिवारिक जीवन कुल मिलाकर सुखमय ही रहेगा। जो नौकरी पेशा से जुड़े मेष राशि वाले जातक हैं वो अपने बड़े अफसरों से मिलजोल बनाकर ही रखें, यानी अपने अफसरों से लड़ाई झगड़ा वाद विवाद से दूर रहें तो बहुत ही अच्छा रहेगा, नहीं तो किसी मुसीबत में फंस सकते हैं। मेष राशि वाले जो नौकरी पेशा से जुड़े हैं उनको तरक्की के अवसर नजर आ रहे हैं, उनका प्रमोशन भी हो सकता है। दूसरी राशि है वृष राशि। जून माह के महीने में वृष राशि वालों के लिए बहुत ही उथल पुथल वाला रहने वाला है। पूरे महीने मन अशांत ही रहेगा। यदि वो सोचेंगे कि मेरा मन कब शांत होगा तो 15 जून तक तो वह सोच ही लें, उनका मन अशांत ही रहेगा। इस कारण से उनको संयम बरतना चाहिए, किसी वाद विवाद में नहीं फंसना चाहिए। कोई अगर उकसाए तो उसकी बातों में नहीं आना है, अपने आप को संभाल के रखना है। वृष राशि वालों के जीवन साथी का स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, अतः उसका विशेष ध्यान रखें। लेकिन उनकी मां का सहयोग मिलेगा जिससे कि वो इस सब समस्याओं से दूर हो सकते हैं या इन समस्याओं से निजात पा सकेंगे। वृष राशि वालों के लिए 16 जून के बाद ही कुछ अच्छा नजर आता है, जब उनके काम बनेंगे तथा उनका मन जो अशांत था वह भी शांत होने लगेगा। परंतु उनको अपनी बोलचाल में कठोरता नहीं लानी है, यानी प्रेम पूर्वक व्यवहार सबसे करना है और पूर्ण सामंजस्य बनाना होगा। किसी भी बात में उलझने की कोशिश ना करें। जो वृष राशि वाले जातक कारोबार से जुड़े हैं उनका काम 8 जून के बाद अच्छे से चलने लगे। जो वृष राशि के जातक हैं उनके बच्चे यदि पढ़ाई कर रहे हैं तो उनकी पढ़ाई में सुधार होगा। यदि कोई भी बच्चा या संतान उनकी बीमार है तो उसके बीमार है तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होने की पूर्ण संभावना नजर आती। जो व्यक्ति व्यवसाय वर्ग से जुड़े हैं उनको 25 जून के बाद से कारोबार में बहुत ज्यादा वृद्धि मिलने की संभावना है। यदि कोई व्यक्ति नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो वो भी इस महीने कारोबार शुरू कर सकने की उनकी संभावना बनती है। जो वृष राशि के जातक हैं वो भी अपने व्यवसाय के लिए विदेशों की यात्रा भी कर सकते हैं। वृष राशि वालों को इस महीने अपने सेहत का भी ध्यान रखना चाहिए। तीसरी राशि है मिथुन राशि। इस मास में मिथुन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा है, उनका मन प्रसन्न रहेगा तथा मिथुन राशि वाले कोई कार्य करना चाहें तो वह आत्मविश्वास के साथ कार्य को कर सकते हैं। लेकिन विशेष सावधानी बरतनी है, किसी से भी बात करते समय उनको बहुत ही संतुलन बना के रखना पड़ेगा। लेकिन 15 जून तक तो सब कुछ ठीक चलेगा, लेकिन 16 जून के बाद से उनके जो भी काम करेंगे वह उथल पुथल भरे हुए होंगे। अतः उनको अपने कार्य को करने से पहले संयम बना के रखना पड़ेगा। मिथुन राशि वालों की मां का स्वास्थ्य 8 जून के बाद बिगड़ सकता है, अतः ध्यान रखें और इन सब कारणों से उनका मन उद्वेलित भी हो सकता है तथा परेशान रह सकता है। इस कारण से मिथुन राशि वालों के आत्मविश्वास में भी कमी आ सकती है और उनका रहन सहन भी अस्त व्यस्त हो सकता है। कुल मिलाकर यह देखा जाए तो मिथुन राशि वालों की जो माँ है, उनका 25 जून के बाद ही स्वास्थ्य में सुधार होने की संभावना नजर आती है। जो व्यक्ति व्यवसायिक वर्ग से जुड़े हैं, उनके कारोबार में वृद्धि होने की संभावना नजर आती है। लेकिन जो व्यक्ति नौकरी पेशा से जुड़े हुए हैं, उनको जहां वह नौकरी करते हैं, कुछ तरह तरह की परेशानियों का सामना उनको करना पड़ सकता है, या यह भी हो सकता है कि उनको नौकरी छोड़ के दूसरी जगह कहीं नौकरी करनी पड़ सकती है। मिथुन राशि वालों के लिए इस महीने तरह तरह की यात्राएं भी करनी पड़ सकती हैं। इस कारण से उनके खर्च ज्यादा होंगे, इस बात का उनको विशेष ध्यान रखना चाहिए। चौथी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए यह महीना बहुत ही आत्मविश्वास से परिपूर्ण होगा, लेकिन फिर भी इनका मन अशांत रहेगा। इस कारण से इनको भी अपने बोलचाल में बड़ा संयम बरतना होगा। किसी भी तरह के गुस्से से इनको बचना होगा। यदि ये व्यापारिक वर्ग से जुड़े हैं तो इनके कारोबार में 8 जून के बाद ही लाभ के अवसर नजर आते हैं। यह नए कारोबार के लिए भी निवेश कर सकते हैं तथा कारोबार को बढ़ाने के लिए भी कुछ निवेश कर सकते हैं। कर्क राशि वालों के लिए 25 जून के बाद से खर्चों में वृद्धि होने की संभावना नजर आती है, जिस कारण से उनके जमा धन में कमी आने की भी संभावना है। इनके कुछ पुराने मित्र भी इस महीने आकर इनसे मिल सकते हैं। इस महीने कर्क राशि वाले खान पान में ज्यादा पैसा खर्च कर सकते हैं। जो व्यक्ति विद्यार्थी वर्ग से जुड़े हैं, वह जो उन्होंने परीक्षाएं दी हैं उसके सुखद परिणाम उनको मिल सकते हैं। और कर्क राशि वालों की किसी बड़े राजनेता से भी इस महीने भेंट हो सकती है। इस महीने कर्क राशि वालों के लिए पूरा भागदौड़ भरा हुआ होगा, यानी उथल पुथल भरा भी हो सकता है। कर्क राशि वालों को अपनी संतान की ओर से कोई खुशी भरा समाचार मिल सकता है। पांचवा सिंह राशि। मास के अंत में सिंह राशि वालों के लिए इस महीने में यदि शैक्षिक कार्यों से जुड़े हैं तो उसमें सफलता मिलेगी तथा बौद्धिक कार्यों में भी आपके मान सम्मान मिलने की पूर्ण संभावना नजर आती है। इस महीने आपको शासन सत्ता का भी सहयोग मिलेगा, लेकिन सिंह राशि वालों का जो शुरुआती महीना है यह काफी उतार चढ़ाव भरा हो सकता है। यदि आप कारोबारी हैं तो आपके कारोबार में वृद्धि 8 जून के बाद नजर आ रही है और जो भी कारोबार कर रहे हैं उनको 25 जून के बाद ही लाभ होने की संभावना है। यदि आप किसी पढ़ाई या शैक्षिक कार्य से जुड़े हैं तो उसमें आपको परेशानी आ सकती है। सिंह राशि वालों को अपनी संतान का इस महीने विशेष ध्यान रखना होगा। जो नौकरी पेशा से जुड़े जातक हैं उनको नौकरी बदलने के अवसर मिल सकते हैं तथा उनका जो कार्य क्षेत्र होगा वह भी बढ़ सकता है या वह किसी दूसरी जगह पर जाकर के नौकरी कर सकते हैं। इस महीने इन्हें अपने माँ बाप के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए। इस महीने सिंह राशि वालों को उनके जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा, परंतु इनका जो रहन सहन होगा वह काफी उथल पुथल तथा कष्टमय हो सकता है। छठी राशि है कन्या राशि। जून मास के आरंभ में इस राशि के जातकों में आत्मविश्वास की कमी रहेगी तथा दिन भर इनका मन परेशान रहेगा। इस महीने इनको किसी से वाद विवाद नहीं करना चाहिए, अपनी वाणी में कंट्रोल रखना होगा। इनका जो आत्मविश्वास है या आत्मविश्वास में जो कमी है वह 8 जून के बाद ही बढ़ेगी। इनके पिता यदि बीमार हैं तो उनके स्वास्थ्य में भी सुधार होने की संभावना है। जो कारोबार से जुड़े हुए हैं, जिनका कारोबार नहीं चल रहा है, उसमें भी उनकी सुधार होने की पूर्ण संभावना नजर आती है। इस कारण से यह अपने व्यवसायिक कार्यों में काफी व्यस्त हो जाएंगे, लेकिन इनको अपने जो व्यापार है उसमें 16 जून से ज्यादा परिश्रम करना होगा, तभी इनको कारोबार में धन प्राप्ति होने की संभावना नजर आती है। इन्हें अपने माता-पिता का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। यह महीना जो है कारोबारी वालों के लिए 25 जून के बाद ही लाभप्रद सिद्ध होगा। इनके पिता का इस महीने पूर्ण सहयोग मिलेगा। यदि वह किसी कारोबार के लिए दूसरे स्थान पर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, यह उनके लिए लाभकारी ही सिद्ध होगा। तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए जून का महीना बहुत ही परेशानी वाला हो सकता है। इस कारण से उनके मन में काफी असंतोष रहेगा, लेकिन 3 जून के बाद इनका मन प्रसन्न हो सकता है तथा इनके आत्मविश्वास में वृद्धि होने की संभावना है। इन्हें अपने पिता का स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए, खास तौर से 11 जून के बाद। यदि यह नौकरी पेशा से जुड़े हुए हैं तो इनको नौकरी बदलने के अवसर मिल सकते हैं। नौकरी के कारण इनको किसी दूसरे स्थान पर भी जाना पड़ सकता है और जहाँ यह नौकरी कर रहे हैं उसमें इनको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। यदि यह कारोबार करते हैं या व्यवसाय वर्ग से जुड़े हैं तो इनके व्यवसाय में वृद्धि 16 जून के बाद ही आने की संभावना नजर आती है। तुला राशि वालों को भी इस महीने किसी से बातचीत करने में विशेष ध्यान रखना होगा। किसी वाद विवाद में पड़ने की कोशिश ना करें, नहीं तो परेशानी में आ सकते हैं। इस महीने आपके खर्चों में वृद्धि होगी और आपके आय में भी कमी हो सकती है, अतः पैसों का तालमेल बैठा करके ही रखें। खास तौर से इस महीने आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। इस महीने आपको अपने मित्रों का सहयोग मिल सकेगा, जिसके कारण यह जो उथल-पुथल भरा आपका महीना रहेगा उससे आपको निजात मिल सकती है। इसलिए मित्रों से व्यवहार अच्छा रखें, उनसे कोई बिगाड़ ना करें। आठवीं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों का भी यह महीना काफी उथल-पुथल ही रहेगा। उनका मन हमेशा परेशान ही रहेगा तथा आत्मविश्वास में उनको कमी नजर आती रहेगी। इस महीने यह कठोर वाणी का प्रयोग करेंगे जिससे इनका कार्य बिगड़ सकता है, अतः इस चीज का ध्यान रखें। यदि यह नौकरी पेशा से जुड़े हुए व्यक्ति हैं तो इनका 3 जून के बाद ही नौकरी परिवर्तन का योग बन रहा है। स्वास्थ्य को लेकर भी आप परेशान रह सकते हैं। इस महीने आपको वाहन सुख में भी कमी आ सकती है। यदि आप बीमार हैं तो आपके स्वास्थ्य में 11 जून के बाद ही सुधार होने की संभावना है। यदि आप कहीं नौकरी पाना चाहते हैं तो आपको अपने किसी मित्र का सहयोग लेना पड़ेगा, तभी आपको नौकरी मिल सकती है। यदि आप कोई कार्य कर रहे हैं, चाहे नौकरी कर रहे हैं या कारोबार, उसमें भी आपकी वृद्धि होने की संभावना है, लेकिन आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।
इस कारण से आपका जो यह महीना है उथल पुथल भरा ही हो सकता है। यदि आपके पिता बीमार हैं तो वह 16 जून के बाद ही उनकी स्वास्थ्य में सुधार नजर आता है। नौ मई धनु राशि। इस महीने धनु राशि वालों के लिए लिए आत्मविश्वास से परिपूर्ण होगा। आपका मन काफी उथल पुथल होगा, जिसके कारण आपको अपनी मानसिक संतुलन बनाए रखना है। आपकी जो आय है उसमें तीन जून के बाद ही सुधार नजर आता है। यदि आप कोई नौकरी पाना चाहते हैं तो आपको किसी मित्र का सहयोग लेना ही पड़ेगा। इस महीने आपको वाहन सुख में वृद्धि हो सकती है या कोई नया वाहन आप खरीद सकते हैं। आपको अपनी संतान के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना है ग्यारह जून के बाद, क्योंकि उस समय उनके स्वास्थ्य में समस्या आ सकती है। संतान के पढ़ाई के कामों में भी दिक्कत आ सकती है। इस कारण से यदि किसी से वाद विवाद हो तो उससे भी आप बचें। आप पूरे महीने किसी से बातचीत करने में संतुलन बना के रखना होगा। यदि आप नौकरी पेशा से जुड़े हुए व्यक्ति हैं तो 16 जून के बाद आपको नौकरी करने में दिक्कत आ सकती है। इस महीने आपके खर्चे बढ़ने की पूर्ण संभावना नजर आती है, अतः खर्च सोच समझ करके करें। दसवीं है मकर राशि। इस महीने मकर राशि वालों के लिए काफी उथल पुथल रहेगा, अतः उनको अपना संयम बना के रखना पड़ेगा। किसी से भी बेवजह न उलझे, नहीं तो आप परेशानी में पड़ सकते हैं। कुल मिलाकर आपको इस महीने किसी से वाद विवाद नहीं करना है, बातचीत करने में संतुलन बनाए रखना है। इस महीने आपको अपने माता पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। यदि आप किसी व्यवसाय से जुड़े हैं तो आपको कोई मित्र का सहयोग मिलेगा जिससे अपने व्यवसाय को बढ़ा सकते हैं। आपके व्यवसाय में आठ जून के बाद वृद्धि नजर आती है। आपको अपने स्वास्थ्य का पच्चीस जून से विशेष ध्यान रखना होगा, जिस कारण आपके व्यवसाय में कोई परेशानी आ सकती है। अतः इस समय भी आपको अपने किसी मित्र का सहयोग जरूर ले लेना चाहिए। यदि आप विदेश में कोई कारोबार करते हैं तो उसमें आपकी वृद्धि होने की पूर्ण संभावना बनी हुई है और आपको कोई विदेश यात्रा करने का भी अवसर प्राप्त हो सकता है। और यदि आप व्यवसाय को बढ़ाने के लिए यह यात्रा कर रहे हैं तो यह लाभप्रद ही सिद्ध होगी। इस महीने आपको अपने खर्चों पर नियंत्रण रखना होगा। यदि आप विद्यार्थी वर्ग से हैं तो आपको अपनी पढ़ाई पर विशेष ध्यान देना होगा, नहीं तो आपको परेशानी आ सकती है। ग्यारहवां कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए जून का महीना बहुत ही आत्मविश्वास से भरा पूरा होगा, लेकिन आपको इस महीने पूर्ण धैर्य बनाए रखना होगा। यदि आप कारोबार से जुड़े हैं तो आपके कारोबार में आठ जून के बाद परेशानी आ सकती है, जिस कारण से आपका रहन सहन में परेशानी आएगी, इसलिए आपको पूर्ण सावधान रहना है। आपको इस महीने किसी से वाद विवाद नहीं करना है, लेकिन विशेष तौर से ध्यान रखिएगा कि 16 जून के बाद तो आप किसी से लड़ाई झगड़ा या वाद विवाद बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो आपको बहुत परेशानी हो सकती है। आपके अपने जो सगे भाई बहन हैं उनसे आपको मेल जोल बनाकर रखना चाहिए। यदि आप नौकरी पेशा से जुड़े हैं तो आपको कोई ना कोई नया काम और नई जिम्मेदारी ऑफिस वाले दे सकते हैं। यदि आप विद्यार्थी वर्ग से जुड़े हुए हैं तो आपकी पढ़ाई में 25 जून के बाद ही सुधार संभव नजर आता है। यदि आप संतान सुख पाना चाहते हैं तो इस महीने आपको संतान सुख भी मिलेगा तथा आपके संतान सुख में वृद्धि भी होने की संभावना है। यदि आप कारोबारी हैं तो आपके कारोबार में इस महीने वृद्धि होने की संभावना है। यदि आप नौकरी पेशा से जुड़े हैं तो आपकी नौकरी बदल भी सकती है या आपका ट्रांसफर भी होने की संभावना है। बारहवां मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए यह महीना भी उथल पुथल भरा हुआ तथा उनका मन अशांत ही रहेगा, इसलिए किसी से व्यर्थ में वाद विवाद न करें, न किसी बात पे उलझें, यह आपके लिए हानिकारक ही सिद्ध होगा। इस महीने आपको अपने संतान के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना होगा। विशेष तौर से आपको शैक्षणिक कार्यों पर जो है बहुत ध्यान दें, क्योंकि पढ़ाई के कामों में बहुत से व्यवधान आने की संभावना है। जो व्यक्ति कारोबार से जुड़े हैं उनका कारोबार 8 जून के बाद ही बढ़ पाएगा, जिस कारण से मीन राशि वालों को बहुत ज्यादा भागदौड़ करनी पड़ेगी। आपका कोई मित्र इस महीने 16 जून के बाद घर में आ सकता है। आपको अपनी मां का स्वास्थ्य का इस महीने पूर्ण ध्यान रखना चाहिए। यदि आपकी मां बीमार हैं तो वह 25 जून के बाद ही उनके स्वास्थ्य में सुधार होने की संभावना नजर आती है। पूर्ण रूप से देखा जाए तो आपका ये महीना पारिवारिक रूप से सुख शांति भरा ही रहेगा। हो सकता है आप अपने परिवार के साथ कहीं यात्रा करने का भी मन बना सकते हैं, जिससे आपके खर्चों में वृद्धि होगी। तो यह थे जून महीने के Rashifal. आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आप ऐसी ही जानकारी जानने के इच्छुक हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।